नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको bank sales officer के बारे में बताऊँगा कि ये bank sales officer क्या होता है, इनकी क्या-क्य job responsibility होती है किस तरह आपका selection होता है, आपका salary कितना मिलता है और growth के कितने chances है सबसे पहले मैं आपको बता दू, sales officer जैसे नाम से ही पता चलता है यह sales की job है मतलब आप जिस भी bank में हो private bank या सरकारी bank आपको बहाँ पर सिर्फ sales करनी है मतलब आपको bank के लिए नया business लेके आना है अब sales officer क्या होता है कि अलग-अलग bank की अलग-अलग departments होते है तो बहाँ पर एक specific sales officer रखे जाते हैं की नीचे तपके के होते हैं सबसे lowest base जो इसको कहा जाता है sales officer किसी भी department में हो सकता है home loan का जो sales officer है वो सिर्फ home loan sourcing और उसके file collection में ही involved रहेगा जैसे auto loan हो गया personal loan हो गया saving account या current account opening वाली चीज़ हो गई tractor loan हो गया, credit card life insurance, mutual fund यह जितने भी sections हैं इन सब में dedicated sales officer होते हैं जो सिर्फ उसी department का काम करते हैं और ऐसा आज कल सरकारी बैंकों में भी होने लग गया पहले private bankों में तो था ही sales में अगर यदि आप आते हैं तो आपको unlimited opportunity होती है मतलब आप सोच नहीं सकते हैं आप इतनी growth कर सकते हैं sales में मैं ICCA bank में था तब मैं जानता हूँ कि एक जो लेडी थी जिसने sales officer job joint किया था वो आज की date में journal manager है ICCA bank में तो आप सोच सकते हैं अगर आप sales में आप बाकि में मेहनत कर सकते हैं खून पसीना एक कर सकते हैं तो unlimited growth है कोई sales officer journal manager तक बन जाए इतनी opportunity मिलती है आपको private bank home है अब हम बात करते हैं कि sales officer को क्या-क्या काम करना होता है देखिए sales officer का जादा तर काम field work होता है मतलब bank के अंदर उसको जो core banking solution होता है जिसके अंदर सारे transactions के जाते है उस पे बैटने के लिए वो authorized नहीं होता उसका काम सिर्फ field में जाना है bank के लिए business लाना है चाहे वो कोई साभी business हो जिस भी department में वो home loan हो car loan हो वो सारे banking और financial product उसको बेचनी है अब बात करते हैं total customer acquisition करना होता है मतलब उसका काम सिर्फ bank के लिए नए-नए customer लेके आना है चाहे वो किसी भी तरीके से लेकर आये दिनबर field में रहे total आपका marketing का job है आपको last में day end में आपने boss को यही report करना है कि आपने कितनी sales करी देखिए sales officer का जो structure होता है bank के अंदर private bank के अंदर वो ऐसा होता है कि एक team leader होता है team leader जर्णली bank का employee होता है जो bank के payroll पे होता है उसके अंदर 5-10 लोगों sales officer की team होती है जैसे कि मैं एक example लूँ tractor loan है, tractor loan में एक leader है और फिर 5-10 sales officer की जो team है वो tractor dealer के पास जाएंगे उस district में और file में source करने की पूरी कोशिश करेंगे हमेशा आप यान रखिए आपको सुबह शाम meeting attend करनी पड़ेगी सुबह आप अपने team leader के साथ meeting attend करेंगे कि आज आपको क्या करता है, क्या target है evening में फिर आपको अपने team leader के साथ meeting attend करनी होगी कि आज आपने क्या किया, कितनी sales करी और आगे चलके जो भी आज आपने source किया है, वो कब तक sales में convert हो जाएगी मैं आपको पहली बता दू sales officer का काम काफी तनाव बाला होता है आपके बाद जिम्मेदारिया नहीं होती लेकिन आपके बाद job का pressure होता है sales का pressure होता है और अपने target अचीब करने का pressure होता है यानि कि अगर आप sales officer अब आपको अगर यह job चाहिए, तो इसके लिए कोई ज़्यादा qualification की ज़रूत नहीं है प्राइबेट वैंकों में जर्नली बार भी पास वालों को भी यह job मिल जाती है, क्योंकि बस एक ही काबिलियत आपने होनी चाहिए, कि आप sales में माहे हो, आपको लोगों से relation बनाना हो, बनाना आना चाहिए लोगों से licensing अच्छी होनी चाहिए तो आप अपने आप sales करपा होगे अब बात करते हैं जो payroll की, जर्नली जो sales officer होते हैं, वो third party के payroll पे रहते हैं, मतलब जैसे अगर आप HDFC, ICC बैंक में काम कर रहे हैं, ऐसे sales officer तो chances यह हैं कि आपकी जो pay slip है, वो third party दे रही है, लेकिन आप काम से बाई से इसे बैंक के लिए कर रहे हैं क्योंकि जर्नली बैंक sales officer पे पे रॉल पे नहीं रखता लेकिन अगर कोई sales officer महुत अच्छा काम करें और bank impress हो जाए, तो bank उसको अपने payroll पे confirm कर देता है मैंने कई बाद ऐसा देखा है salary generally sales officer को 10 से 20 अजार के बीच में salary मिलती है आप चाहे private bank में काम कर रहे हो, चाहे सरगारी bank में हाँ, लेकिन salary के अलावा एक चीज बहुत अच्छी बात है, अगर आप sales में बहुत अच्छा कर देते हो, तो आपको bonus कई बार salary से जादा मिल जाता है यानि कि आपको bonus part रहता है, वो salary से जादा होता है, क्योंकि आपका जो भी private bank को में जो incentive बनता है वो आपकी sales के उपर बनता है मान के चलिए, आपको 50 credit card करने थे, आपने कर दी है 100, तो आपको बहुत अच्छा incentive मिलेगा bank की तरफ से ये देखिए, जैसे कि अगर मान के चलिए, आप sales officer लगे हुए, अब जैसे मैं example लेता हूँ जैसे HDFC में ये महिला sales officer लगी हुई है, तो आप उपर देख सकते हैं, एक company MBBBM marketing, मतलब pay roll आपकी MBBBM marketing की है, लेकिन ये है जो मीरा जी है, ये काम HDFC bank के लिए कर रही है, तो अगर आप sales officer की job करेंगे, तो आपको कुछ इस तरह की ही profile पर काम करना पड़ेगा अब बात आती है कि ये job कैसे करें, कैसे मिल सकती है देखिए, सबसे best ये है, आज की rate में चाहे private bank को चाहे सरकारी bank को, हर किसी को sales officer की ज़रूरत है, हर को ये अपना business बढ़ारा चाता है सबसे best ये है, कि अगर आप करना चाहते है आप अपने इलाके के 10-15 bank को में एक एक बात जाके branch manager से, या किसी से भी मिल के आजाएगे कि वहाँ पर vacancy है क्या हो और generally मैं बताऊँ सबसे अच्छा ये है रहेगा कि जैसे मान के चली, आपने choose कि है कि मैं मेरे इलाके के ICCA bank में job करना चाहता हूँ तो वहाँ पर जो भी sales officer लगे आप इन से मिल लीजे और आप उन से जाके मिल लीजे और आपका काम बड़ा easy ली तरीके से हो जाएगा और अगर आप bank में किसी को जानते हैं, कोई रिष्टेदार है दोस्त हैं, तो उन से संपर्ग में रहिए क्योंकि जर्नली, पैकेंजी हर bank में 6 महीने सालवर में निकलनी जाती है आप daily newspaper पढ़ते हैं उसमें जो advertisement वाला section होता है उसमें कई बार आपको इस तरह के इस्तियार दिखेंगे, तो इन पर गोर करिए इन पर नज़र लगए कि अपने आसपास के लाके में ऐसा कौन सा bank है, जो sales आप इस whatsapp नमबर से मुझसे जुड़िये, मैं आपको एक से बढ़के एक technique पता हुआ legal वाली, कि जिससे आप घर बैटे पैसा कमा पाए, अगर आप मेहनती है तो, मुझसे अगर आपको जुड़ना है पैसे कमाने के लिए आप तभी जुड़िये, तब आप मन में ये विश्वास करें कि आपको मेहनत करनी है इमानदारी से काम करेंगे तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि मैं target लेके चल रहा हूँ अगले एक साल में मैं कम से कम एक लाख लोगों को रोजगार दिला हूँआ अब तक मुझसे हजारों लोग जोड़ चुके है और जिनको मैं घर बैटे वो जो काम कर रहे थे, वो ही कर रहे है मैं उनको कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ां बताता रहता हूँ जिससे वो लीगर तरीके से पैसा कमा सकते है तो मुझसे जुड़िये, मुझे वाट्सअप करिए, मेरे गुरुपों से में एड़ अप होई है वाट्सअप के में आपको 100% benefit होगा कोई investment नहीं किसी तरह का कोई खडचा नहीं सिर्फ मुझे एक ही investment चीए आपका वो है मेहनत तो फ्रेंड्स मुझे उमीद है आपको मेरे वीडियो पसंद आया हुआ प्लीज मेरे वीडियो आप अपने वाट्सअप गुरुप पे शेयर करें मेरे चैनल सबिस्क्राइब करवा के रखें और मुझे एस्से एस्सेट रहे अगर आपको पैसा कमाना है धन्यवाद फ्रेंड